जब गरज उठे गगन सारा, जब समंदर भी छोड़ दे किनारा, और जब हिल जाए जहां सारा, तब गूंजे जय श्री राम का नारा। और इस जय श्री राम के नारे को खूबसूरती से पिरोया है, संगीत में किया है हमारी प्यारी palak muchhal ने। पलक, बहुत स्वागत है आपका IndiaTV पर।
Thank you, thank you so much.
मैंने आपका गाना सुना, तमाम दर्शकों ने भी आपका गाना सुना। जय श्री राम को जिस तरह से आपने पेश किया है बहुत खूबसूरत। क्या कहेंगी, मैंने पढ़ा कि आपने उसको लिखा भी है, गाया भी है, संगीत में भी किया है, तो इस गाने के बा-, गाने के बारे में बताएं थोड़ा।
अ, ये भजन, अ, मेरे दिल के बहुत करीब है और जिस तरह आपने कहा कि पूरा देश, अ, राममयी हो गया है।
जी।
अ, हम बचपन से भक्ति करते आ रहे हैं राम जी की। इनफैक्ट घर में भी, अ, गुड मॉर्निंग के बजाय राम राम बोलते हैं, हेलो के बजाय फ़ोन पे राम राम बोलते हैं।
जी।
अ, तो ये भजन मैं हमेशा से, अ, गाती आई थी जब दादाजी के साथ पूजा भी करती हूँ, मैंने ही, अ, इसके शब्द लिखे। और अब, अ, जब हम कलाकार हैं तो अपनी भावनाएं तो हम, अ, संगीत के रूप में ही व्यक्त करते हैं। तो मैंने सोचा कि हर राम भक्त के साथ मैं अपनी भक्ति की भावना शेयर करती हूँ और इसीलिए ये भजन, अ, ऑफिशियली पब्लिकली रिलीज़ किया। और मुझे बहुत खुशी है कि बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि लोग सुबह से रात तक लूप पर सुन रहे हैं, अ, धुन की तरह, अ, इस भजन को, अ, सुन के भक्ति कर रहे हैं।
बिल्कुल।
सो मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी भक्ति की भावना से दूसरे भक्त भी रेजोनेट कर रहे हैं।
पलक, इस भजन में कुछ लाइंस जो हैं बहुत खूबसूरत हैं, जैसे कि सबसे प्यारा मुझे लगता है जय श्री राम का नारा। क्या कहेंगी, कुछ अपनी फेवरेट लाइन अगर आप गुनगुनाएं हमारे दर्शकों के लिए भी?
ठीक है। <clears throat> आपने जो लाइन कही वही मैं गा देती
जी जी।
हूँ। बनेंगे बिगड़े काम जय श्री राम, हाँ सबसे सुंदर नाम जय श्री राम, होए वही जो रचते हैं श्री राम, दो अक्षर में बसते चारों धाम जय श्री राम।
बहुत खूबसूरत। तो जैसे कि, अ, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठान, अ, 22 जनवरी को हो रहा है, आपका खूबसूरत सा गाना भी आया है और भी, अ, ram mandir और रामलला से जुड़े हुए गाने आए हैं, तो आपके गाने के अलावा और कोई गाने आपको पसंद आ रहे हैं आजकल जो आप गुनगुना भी दें?
अ, बहुत सारे भजन इनफैक्ट, अ, रिसेंटली रिलीज़ हुए हैं राम भजन, और, अ, ऐसा लग रहा है जब आप रेडियो खोलें, जब आप टीवी या सोशल मीडिया, हर जगह आप सिर्फ राम भजन सुन रहे हैं।
जी।
एक भजन जो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, अ, वो है, अ, राम आएंगे। अ,
अगर वो गुनगुनाएं तो मज़ा आएगा। <laughs>
राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। राम आएंगे आएंगे, राम आएंगे।
और राम बिल्कुल आ चुके हैं।
जी।
क्या कहेंगे कि प्रधानमंत्री खुद कई जो यंग सिंगर्स हैं उनके गाने को पोस्ट भी कर रहे हैं, शेयर भी कर रहे हैं, खास तौर पर भजन को।
जी जी।
आपको लगता है कि सब अपनी तरफ से योगदान दे रहे हैं अयोध्या के ram mandir में, तो बतौर सिंगर आप अपने संगीत की तरफ से योगदान दे रही हैं, संगीत के जरिए योगदान दे रही हैं?
अ, बिल्कुल, सब अपनी अपनी तरह से भक्ति कर रहे हैं। जैसे कि जब हम दिवाली भी मनाते हैं अ, या जब भी अ, आगमन होता है अ, भगवान का, या जब भी कोई अ, धार्मिक अ, उत्सव मनता है, तो सब अपनी अपनी तरफ से कोई दिए जलाता है, कोई पुष्प न्यौछावर करता है, कोई तिलक लगाता है। मंदिर में भी सबकी पूजा करने के जो भाग है वो बटे होते हैं। तो I think उसी तरीके से 22 जनवरी तो हमारे लिए एक दूसरी दिवाली जैसी है। तो सब अपनी अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट तो क्या कह सकते हैं, भक्ति कर रहे हैं। और मोदी जी जिस तरह यंग टैलेंट को बढ़ावा दे रहे हैं, जिस तरह वो प्रोत्साहित कर रहे हैं कि आप अपनी भक्ति की भावना जो व्यक्त कर रहे हैं, I think उनका उनका शेयर करना डेफिनेटली बहुत सारे यंग टैलेंट को प्रोत्साहन दे रहा है। और भी बाकी कलाकार आ रहे हैं कि हम भी अपनी भावना व्यक्त करते हैं, तो I think it's a beautiful gesture.
क्या कहेंगी, अयोध्या का ram mandir तैयार है, रामलला जो है 22 जनवरी को विराजमान हो रहे हैं, कितनी प्रसन्नता, कितनी ज्यादा खुशी?
खुशी का तो ठिकाना ही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि जीवन का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पल आने वाला है। और जैसे कि मैंने कहा, दिवाली की तरह ही हम सब मनाने वाले हैं। ऐतिहासिक रूप से भी इसका बहुत ज़्यादा महत्व है इस दिन का। बहुत समय से इंतज़ार था कि शायद कभी वो दिन आएगा और finally it's it's actually happening, वो एक्चुअली हो रहा है। सो uh, हम सब बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत इमोशनल भी हैं। I don't know 22 जनवरी को कैसा फील होना, I am going to feel very very overwhelmed.
अच्छा, इंडस्ट्री में इतने लेजेंडरी सिंगर्स हैं जिन्होंने तमाम भक्ति भरे भजन गाए हैं, इनके कोई पुराने भजन जो राम से जुड़े हों, कुछ आप गुनगुनाए भी हमारे लिए जो आपको पसंद हो?
uh, मुझे जगजीत सिंह जी का हे राम बहुत ज़्यादा पसंद है।
अगर हमारे लिए थोड़ा सा गुनगुनाएं।
तू ही माता तू ही पिता है, तू ही माता तू ही पिता है, तू ही तो है राधा का श्याम। हे राम हे राम हे राम हे राम, तू अंतर्यामी सबका स्वामी तू अंतर्यामी, सबका स्वामी, तेरे चरणों में चारों धाम, हे राम हे राम।
जय श्री राम इस गाने को एक बार हम ज़रा फिर से सुने आपकी तो।
आ, मैं उसका एक दूसरा हिस्सा गाती हूँ। अंतर मन से मैं तो सिमरन करती हूँ, आँखें बंद कर उनका दर्शन करती हूँ, कण कण में बसते हैं मेरे राम, संकट में लेंगे वो मुझको थाम। जय श्री राम, सुबह से लेकर शाम, जय श्री राम, रघुपति राघव राम, जय श्री राम, सबसे सुंदर नाम, जय श्री राम।
गाना तो हम सुन, सुन ही पा रहे हैं, हम इतने लकी हैं। बचपन की अगर बात करें तो रामायण जो प्रोग्राम आता था दूरदर्शन पे, क्या वो भी देखना पसंद करती थी? वो भी कहीं ना कहीं आपको इंस्पायर, क्योंकि उसकी म्यूजिक भी बहुत खूबसूरत हुआ करता था, उसकी जो बातें उसमें थी बहुत खूबसूरत थी, तो कहीं ना कहीं उससे भी कुछ जुड़ा हुआ है आपके गाने में?
हाँ जी, बिल्कुल, रामायण का तो बहुत ज़्यादा इंतज़ार होता था। अ, मैंने किस्से ज़्यादा सुने हैं because अ, जब तक मैं बड़ी हुई देखने लायक तब तक वो बंद हो चुका था।
हाँ।
अ, लेकिन अ, रामायण के किस्से इस तरह से सुने हैं कि इनफैक्ट जो किरदार निभाने वाले लोग थे उन्हें लोग भगवान का रूप मानने लगे थे। एंड I think Ram ji, जिस तरह मैंने कहा कि वो सिर्फ एक एक भावना नहीं है, वो हमारा अस्तित्व है।
जी।
हम चाहें तो भी उन्हें हमसे अलग नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और मैं बहुत खुश हूँ कि हमें एक ऐसा मौका विटनेस करने, एक ऐसा एक अवसर विटनेस करने की अपॉर्चुनिटी मिली है। अयोध्या का जो निर्माण है वो हमारे सामने हो रहा है मंदिर का, राम जी हमारे सामने आ रहे हैं and I am so happy, so grateful कि मुझे इस मोमेंट को विटनेस करने का मौका मिल रहा है।
जी। पलक क्या कहेंगी, ये आपने एक एल्बम सॉन्ग की तरह रिलीज किया, कई फिल्में बननी चाहिए, कई फिल्मों के गाने भी बनने चाहिए, आपको लगता है आने वाले वक्त में?
अ, मुझे लगता है कि काफ़ी फिल्में बन भी रही हैं।
हम्म।
रिसेंटली काफ़ी सारी फिल्म्स रिलीज़ हुई हैं और रामायण एक ऐसी कहानी है अ, जिसमें इतने सारे वाक़ये हैं, इतने सारे इवेंट्स हैं कि जितनी फिल्म्स बने अ, वो कम है। और बहुत सारी फिल्म्स अभी बन भी रही हैं, सुनने में आ रहा है, कुछ का हिस्सा मैं भी हूँ एज ए सिंगर, <laughs> तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ।
जय श्री राम पर आपने गाना बनाया, लेकिन अयोध्या नगरी जा रही हैं तो बाकायदा अयोध्या नगरी को डिस्क्राइब करते हुए कोई गाना बनाएंगी आप बहुत जल्द?
अब होपफुली। <laughs>
या फिर कुछ लाइन आपने ऑलरेडी अयोध्या नगरी पर सुनी हो जो हमारे साथ शेयर करें आप?
एक्चुअली राम जी का एक भजन है जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, वो मैं गा देती हूँ।
जी जी।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी राम, सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। पलक, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। और आपने जैसे कहा कि हाय हेलो अब बंद है, अब हम भी आपको राम राम कहते हैं।
<laughs> राम राम।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
<laughs>